इस वीडियो में मैं आपको honor का एक हाई परफॉर्मेंस वाला Smartphone के बारे में बताने वाला हूँ, जिसका नाम है honor 200। इस Smartphone को आप एक तरीके से कैमरा फ़ोन भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको रियर में तीन कैमरा देखने को मिल जाते हैं, दो 50 मेगापिक्सल के OIS और एक 12 मेगापिक्सल का, और कर्व डिस्प्ले वाला Smartphone आपको देखने को मिलता है। और भी ज़बरदस्त स्पेक्स और फीचर्स के साथ ये Smartphone आता है, वो आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो अभी के लिए Amazon पर ये Smartphone पर सेल चल रही है, जहां पर आपको तीन हज़ार रुपये का बैंक डिस्काउंट देखने को मिलता है। कौन से बैंक पर होगा वो आगे इस वीडियो में बताऊंगा। और अगर आप इस Smartphone को EMI पर खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, एक साल की no cost EMI यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है, जिसकी वजह से जो इसकी हर महीने की EMI है उसका प्राइस काफ़ी कम हो चुका है, और वो भी बिना किसी इंटरेस्ट के। एक साल तक की no cost EMI आपको किस बैंक पर देखने को मिलेगी, EMI पर आप इस Smartphone को कैसे खरीद सकते हैं Amazon से, तो ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर भी पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Amazon पर अभी के लिए Smartphone आपको देखने को मिल जाएगा जो कि सेल के अंदर रहने वाला है। इसके वेरिएंट और कलर के बारे में बात करें, दो कलर ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, वाइट और ब्लैक, कोई सा भी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और दो वेरिएंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज, बारह जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी स्टोरेज। पहले वाले वेरिएंट की कीमत है चौंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये, दूसरे वाले वेरिएंट की कीमत है उनतालीस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये। इस Smartphone के मैं आपको कुछ हाईलाइट स्पेक्स के बारे में बता देता हूँ, किस तरह के आपको इसमें स्पेक्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले कैमरा की बात करें, दो पचास पचास मेगापिक्सल के ओ I S camera देखने को मिलते हैं और बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको देखने को मिलेगा। और सेल्फी कैमरा भी इसका पचास मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलता है, जिससे आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके बाद इसकी डिस्प्ले की बात करें, सिक्स पॉइंट सेवन इंच की कर्व एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसका रिफ्रेश रेट एक सौ बीस हर्ट्ज़ का आपको देखने को मिलेगा। चार हज़ार निट्स की आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। आप अगर Smartphone का बाहर भी यूज़ करते हैं तो आप आराम से यूज़ कर पाएंगे। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें, honor का 8.0 बेस्ड एंड्रॉयड 14 यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। और इसकी बैटरी कैपेसिटी की बात करें, पाँच हज़ार दो सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी रहने वाली है और हंड्रेड वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। और इसकी परफॉर्मेंस में स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री आपको एक प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी फास्ट प्रोसेसर माना जाता है। तो कुछ इस तरह के आपको इसमें हाईलाइट स्पेक्स देखने को मिल जाएंगे। तो तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट आपको सभी बैंकों पर मिलता है, यानी कि कोई से बैंक आपके पास जो है डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड हो, आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद जो EMI है, no cost EMI आपको बारह महीने तक की देखने को मिल जाती है, जो कि छब्बीस सौ रुपये महीने की रहने वाली है। चलिए अभी EMI का मैं आपको बताता हूँ कैसे आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और कौन कौन से वे कार्ड रहने वाले हैं जहाँ no cost EMI देखने को मिलती है। तो यहाँ पर मैंने EMI option select कर लिया है। तो सभी क्रेडिट कार्ड पर आपको no cost EMI देखने को मिलती है, कोई सा भी यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास है SBI का क्रेडिट कार्ड, इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी तीन महीने की, छः महीने की, नौ महीने की, बारह महीने की। तीन महीने की अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ प्लान, ग्यारह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये हर महीने की ये रहने वाली है। छः महीने वाला प्लान अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ, पाँच हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये रहेगी। नौ महीने वाला प्लान अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ, तीन हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये के आसपास ही हर महीने की EMI होगी। और एक साल की अगर मैं EMI select करता हूँ, दो हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये हर महीने की EMI रहने वाली है। और सभी में no cost EMI plan हमें देखने को मिलते हैं एक साल तक की।
अगर आपको no cost नहीं चाहिए, इससे ज़्यादा टाइम की EMI लेनी है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है स्टैंडर्ड प्लान, जो कि अट्ठारह महीने की, चौबीस महीने की रहने वाली है। चौबीस महीने की अगर आप सिलेक्ट करते हैं वो होगी दोस्तों सत्रह सौ नौ रुपये। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान दीजिए छः हज़ार रुपये का आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, इकतालीस हज़ार छब्बीस रुपये। तो इस तरीके से आपको दोनों ही प्लान इस Smartphone पर देखने को मिल जाते हैं और सभी क्रेडिट कार्ड पर आपको इसी तरह के प्लान देखने को मिलेंगे। तो ये Smartphone आपको कैसा लगा, इस Smartphone के बारे में आपकी क्या राय है, वीडियो के कमेंट सेक्शन पर लिखकर जरूर बताना। इसी तरह की वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।